फर्स्ट है, विद्युत धारा का मात्रक है। ऑप्शन ए है कूलाम, एम्पियर, वोल्ट या नन ऑफ these. इसमें से कौन सा होगा? विद्युत धारा का आपको बताना है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी एम्पियर। कूलाम किसका है? कूलाम है विद्युत आवेश का। वोल्ट किसका है? ये विभवांतर का है या विभव का। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश कितने कूलाम के तुल्य होता है, मतलब कितने कूलाम के बराबर होता है? तो option number A one point six into ten to the power minus उन्नीस, six into ten to the power eighteen, दोनों या नन ऑफ these. तो बताइए इसमें से ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए सही। तीसरा है, विद्युत परिपथ में एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? ऑप्शन ए है समांतर क्रम, वोल्टमीटर, श्रेणी क्रम में या नन ऑफ these. तो विद्युत परिपथ में एमीटर को, तो एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो इसको जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। तो option number, question number three का हो जाएगा सी। और वोल्ट मीटर को जोड़ा जाता है समांतर क्रम में, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहते हैं एमीटर, वोल्ट मीटर, एम्पियर या नन ऑफ these. तो बताइए इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? विभवांतर मापने वाले यंत्र को कहते हैं वोल्ट मीटर, ठीक है, ये वोल्ट मीटर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उस युक्ति का नाम बताएं जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है। एमीटर, वोल्टमीटर, एम्पियर या बैटरी। डी हो जाएगा सही ऑप्शन बैटरी। उस भौतिक राशि का नाम क्या है जो we by are के बराबर है? भौतिक राशि का नाम बताना है। ऑप्शन है प्रतिरोध, आवेश, विभव या नन ऑफ these. तो इसका हो जाएगा आंसर प्रतिरोध। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है रो, ओमीटर, ओम या वोल्ट, वोल्ट। तो कौन सा इसका ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर प्रतिरोधकता का पूछ रहा है तो ओम मीटर, ठीक है, ओम मीटर इसका आंसर हो जाएगा। एट है क्वेश्चन नंबर एट, जूल प्रति कूलाम को कहते हैं। जूल प्रति कूलाम को क्या कहते हैं? आवेश, विद्युत धारा, वोल्ट या प्रतिरोध। इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा C volt. Question number nine है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट किस धातु से बना होता है? टंगस्टन, नाइक्रोम, दोनों या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट हो जाएगा, मतलब नाइन्थ का ये हो जाएगा सही टंगस्टन। क्वेश्चन नंबर हमारा दस है, ओम किस राशि का मात्रक है? प्रतिरोध, विद्युत धारा, आवेश या विभवांतर। तो ओम हमारा प्रतिरोध का है और ओम मीटर है प्रतिरोधकता का, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा है ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक बताना है, वाट, एम्पियर, कुलाम या नन ऑफ these. तो विद्युत शक्ति का यानी कि इलेक्ट्रिक पावर का, तो इसमें से कौन सा हो जाएगा? वाट। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बारह है, विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या है? किलोवाट घंटा, कुलाम, किलोवाट या नन ऑफ these. इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए सही, ठीक है, किलोवाट घंटा। क्वेश्चन नंबर हमारा तेरह है, सिक्स वोल्ट बैटरी के गुजरने वाले एक कुलाम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है? ऑप्शन चौबीस जूल, छः जूल, बारह जूल या none of these. Option number B सही हो जाएगा। चौदह है, बारह वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कुलाम आवेश को ले जाने में कितना कार्य किया जाता है? ऑप्शन है छः जूल, चौबीस जूल, बारह जूल, दस जूल। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही चौबीस जूल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा पंद्रह है, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में से जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर विद्युत धारा दस मिनट तक प्रवाहित होती है, विद्युत परिपथ में प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण ज्ञात करें। ऑप्शन है थर्टी से thirty coulomb, four hundred coulomb, three hundred coulomb, hundred coulomb, ठीक। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन हम आपको बता दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका अगर आपको कैलकुलेशन करना है तो एक फॉर्मूला होता है, आवेश बराबर आई इंटू टी, इस पर सोल्व कीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का भी आप सोल्व कर सकते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का फॉर्मूला होता है डब्लू बराबर we into Q. इसमें आपसे पूछा जा रहा है किया गया कार्य, तो डब्लू किया गया कार्य है, विभवांतर आप भी बैठा दीजिएगा बारह और कुलाम बैठा दीजिएगा दो, चौबीस हो जाएगा, चौबीस जूल हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। क्वेश्चन नंबर हमारा सोलह आते हैं, तीन ओम, चार ओम और छः ओम के तीन प्रतिरोधों को प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम संयोजन में जोड़ा गया है, समतुल्य प्रतिरोध होगा। तो इसमें से बताइए कौन सा ऑप्शन होगा? Four by three ohm, fourteen ohm, fifteen ohm और थर्टीन ओम। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा, आ, किस क्रम में जोड़ा गया, श्रेणी क्रम में इसको संयोजित किया गया, तो सभी को जोड़ दीजिए, तो तीन और सात, सॉरी तीन और चार सात, सात और छः तेरह, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो डायरेक्ट इसको जोड़ देते हैं, अगर इसका समांतर क्रम में आता है तो इसको ये वन बाई थ्री हो जाता है, वन बाई फोर हो जाता है और वन बाई सिक्स, एलसीएम इसका निकाल के तब पता चलता है, ठीक है। चलिए सत्रह है, कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है। यदि बल्ब से 0.5 ए 50 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति बताइए, यानी कि आपको पावर बताना है इसमें। तो देख लीजिए ऑप्शन कौन से इसमें है, बताइए इसका ऑप्शन 220 है, 100 है, 110 है, 50 है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी, एक सौ दस, एक सौ दस वाट। ठीक है, आपको इसको अगर सॉल्व करना है तो एक फॉर्मूला होता है P बराबर V into आई, इस पर बैठा के देखिए सॉल्व कीजिए, आ जाएगा आपके। विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है, कौन नहीं करता है? ऑप्शन देख लीजिए, I square R, I R square, V I और डी है वी स्क्वायर बाई आर. तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी हमारा सही।